अमस्कार दोस्तों अज का हमारा टॉपक है नेडवर्क टॉपलोजी नेटवर्क से अदर आपर एक कॉमन ट्रांस्मिशल लाइन थी और यहाँ पर इस टाइप से हमारे जो नोड है वो कनेक्ट शेज़ अब हमने इसमें क्या advancement किया है यह जो दोनों connected end है connecting end A और connecting end B इन दोनों को आपस में हमने connect कर दिया मतलब topology with connected ends जो end है नहीं हमने आपस में connect कर दिया इन्हें हम लेके आगे close loop के अंदर close loop मतलब हम यहां पर देख सकते हैं कि हम इस टैप से हमने इनको दोनों को connect कर दिया और हमारे जो है नोड वह अब यह है लेट जे रिंग topology मतलब रिंग की सेफ में यह बन जाते हैं यहां पर क्या होता है अब्री नोड इज connected to other node without termination हर नोड जितने भी हम नोड देखेंगे हम इसको के साथ connect नहों कुछ नहीं और हर नोड हमारा हर नोड के साथ connect है हर नोड कि सबके साथ सब तो नहीं है के लेकिन हमने देखा यह हमारा इन दौनों के साथ साथ connect है यह नोड हमारा इन दोनों के साथ connect यह नोड किसी ने किसी नोड के साथ है अगली चीज यहां पर जो data होगा वो युनी डिरेक्शन होगा मतलब data का flow होगा वो clock by direction में होगा flow of message तो flow of message जो हमारे clock by direction में होगा तो उसमें अगर हमें इस server से अगर data transmit करना है इसके पास हम तुरुंद कर सकते हैं लेकिन जब इसके पास अगर data टांस्मिट करना है लिए एक ले लिए ट्री ले लिए ट्री करना है तो उसके लिए बंसे जाना पड़ाएगा है कि मतलब जो भी हमारा एक नोट है वह अपने प्रीबिस नोट से डिटा रिसीब करेगा और नेक्ष्ट नोड के लिए डेटा क्या है ट्रांस्मिट करेगा वीडियो को लाइक कर दीजिगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिगा इतना क्लियर हो गया अब हम आगे देखते हैं कि जैसे हमने बात कि टुटव गैसे टोकिन इसके पास आगया ट्रांस्मिट लिए और इसकी का पूरा पाज चलता है इसकी के लेटा टैंस्मिट करते हैं तो किन हमारा बर्क करता है से मांसते केरियर की तरह टोकन लाइक केरियर मतलब जो डेटा फ्लो को है डेटा को कैरी कर रहा है तो उसके क्या करते हैं जो टोकन है वो हमारे टांस्मेट होता है अब अगले चीज यहां पर रिपीटर का हम यूज करते हैं जो हमारे रिंग है और और जो हमारे नोड है उनको connect करने के लिए हम यह पर repeater का भी यूज करते हैं इसमें आगे देखते हैं यह जो नेटवर्क हमारे हम यूज कर रहे हैं थे पि टू पी नेटकर नतलब यहां पर कोई भी नोड है को बी नोड उसे extra access नहीं मिली हुई है उसको कैया है एकनोड के पास नोड diez उत्य है इसकारी नोड जितने हमारे पास यहां नोड है इनको सब को अर्फर प्रिविलेज मिली हूई दूसरी चीज क्या है यह पॉइंट नेटवर्क आता है P2P क्योंकि हर एक एक पॉइंट से हमारा अटैच हो रखा है अब यहां पर हम बात करते हैं number of port number पहले देखते हैं number of node तो number of node तो नंबर ओप नोड हमारे यहां पर कितने हैं हमारे यहां पर पांच नंबर ओप नोड है अब इसी टाइप से हम देखेंगे नंबर ओफ केविल तो केविल भी जितने हमारे नोड है उतने ही हमारी केविल रहती है अगली चीज़ आएगी हमारी पॉर्ट पोट पर नोड यहाँ पर हमारे होते हैं धो कि अब हम आगे दखते हैं कि यहाँ पर जो हमारे एडव़ंटेज्ट है डवंडेज्टी फॉर्म में अगर बात करें तो यहां पर जो भी हम message transmit करते हैं उसकी performance जो बश टोपलोजी थी उससे better होती है हमारी अगली चीज जितने भी node है हमें सब को equal access मिला होता है अगली चीज होती है इसका installation वहत easy है मतलब हमें किसी क्या करना है बस हमें कोई भी नए computer यूज करना है मतलब माल लोग कि यहां पर हम 3 और 4 के बीच में नए system लगाना है तो इस cable को यहां से हमने remove किया और उस computer के अंदर fit किया और यहां पर एक नई cable जोड़के इन दोनों को जोड़ दिया इस इतना से काम में हमारे क्या हो गया नए system नहीं आपर एड़ कर दिया अगली चीज कौश्ट यहां पर क्या हो रही है कौश्ट हमारी यहां पर कम है क्योंकि यहां पर हम एक cable से दो पोड़ को connect कर रहे हैं तो जो ज़्यादा expensive यह process नहीं है और प्रावलम क्या है प्राव यह हमारी इसके पास एक प्रावलम आती है अगली चीज हमारी आती है कि यहां पर security नहीं है मतलब no security अगर data हमें जो message है हमें वो 1-5 के पास transmit करना है इसके पास तो हमें data को 1-2 लेकर जाना पड़ रहा है तो टो भी इस data को देख रहा है तो जिसके पास data हमें लेकर जाना है उससे पहले बाकि सब में data क्या हो रहा है data हमारा बिजी बले डेटा सबके पास अब क्लाइंट के पास data पहुंचता है हमारा जो में डेस्टीनिस ने वहां पर डेटा पहुंचे तो यह हमारे पास इसकी एक प्रॉब्लम आती है यह है रिंक्स अगली टॉपलोजी देखते हैं next अगली हमारे यह तो प्लोजी में क्या है य पॉइंट तो पॉइंट तो पॉइंट तो पॉइंट तो पॉइंट कनेक्शन ही है तो जो भी हमारे नोड है तो वह एक सेंट्रल स्टेशन जिसे हम सर्वर बोलते हैं उसके साथ डारेक्टली कनेक्ट होते हैं तो हर जो नोड हमारे हब के साथ कनेक्ट है और इसी को हम बो अब को जरूर पता होगा। मतलब बिना हब के कुछ भी पॉसिवल्टी नहीं है। अब यहां पर देखते हैं हमारे यहां पर हमारे पास पूर्ट कितने होंगे। नमबर पूर्ट के अगर बात करें थे पहला देखते हैं नमबर ऑफ नुडूट। तो number of node हमारे यहां पर चार है यह देखते है number of cable तो number of cable भी हमारे पास कितने ही यहां पर चार है जितने हमारे पास node है उतने ही हमारे पास अब port देखते हैं port कितने हमारे पास तो total port total port हमारे पास आते हैं अब 4 तो इनके port हो गए अब यह किसके साथ कनेक्ट हब के साथ में यहां लुगा 510 अगली प्रावलम मिसमें देखते हैं कि अगर हमारा हम खराब हो गया अगर हघर अंदर कोई प्रावलम आजाती है फिर क्या हो गा हिसवाड़ी है लेकिन प्रॉलब हमारी आती है कि single point failure अगर हमारा यहां पर failure हो गया हमारा पूरा जो नेट वर्क है वो बंद हो जायगा कि लेकिन अगर हमके अलावा माल sollte यह सिस्टमारा कराब हो गया इसको सब्सक्राइब हो गया इसका है कोई मतलब ज्यादा कॉश्ट नहीं पड़ दी क्योंकि हमें डारेक्ट लीकिए हब अपका खर्जा माल लो एक तरह से अगली चीज यह जो यूज करेंगे हम स्मॉल नेटवर्क के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं अब माल लो कि हमने यहां पर 100 सिस्टम लगा दिये अब हब जो है हब 100 के साथ कनेक्ट हो सकता है हब के अंदर इतनी पोर्ट अबलीबल है या नहीं है यह वी चीज होगी तो हम इसको एक तरीका और आता है एक्स्टेंड करने का मतलब माल लो कि हमने यहां पर हब यूज किया लिख होड़े-पार है वाथ एक सिस्टम यह अग्ण सीस्टम चार नूट याइस हमें लगाने तो हमें क्या किया है क्या है हमने यह इंको हमने को अपसमों से कशेरा दिया तो को बोलते हैं extended start apology मतलब उसको extend कर सकते हैं कितना भी उसको extend कर सकते हैं तो यह था हमारे पास start apology वीडियो को लाइक किजिए चैनल को subscribe करें थैंक्यू थैंक्यू अब्रीवन